Hello friends, welcome to Pimpalkar Academy और मैं हूं Harsha PIMPALKAR. तो इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं Metaphysics का स्वरूप कैसा है। पहले दो वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि Branches of philosophy कैसी है, दार्शनिकों के सामने जैसे जैसे समस्याओं का निर्माण होते गया वैसे वैसे उन्होंने क्या की, दर्शनशास्त्र की शाखाओं का निर्माण किया। तो फिर अगले वीडियो लेक्चर में, पहले वीडियो लेक्चर में हमने तत्व विज्ञान में एक महत्वपूर्ण का निर्माण कैसे हुआ था ये वीडियो हमने अपलोड कर दिया है। तो इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं तत्व विज्ञान का स्वरूप कैसा है, यानी Metaphysics का स्वरूप कैसा है। तो चलिए देखते हैं। वर्तमान वर्तमान प्रयोग के अनुसार तत्व विज्ञान दर्शन की क्या है, एक शाखा है कहा जाता है। तो इनका काम क्या है, जो विश्व के मूल तत्व यानी ओरिजिनल स्टफ या आदि कार्य यानी फर्स्ट कॉजेस का विवेचन ये करती है। तो उनको एक काम दे दिया Metaphysics को। तो ये हमारा क्या था, पहली शाखा थी, इसलिए उनको भी काम देना जरूरी था ना। तो तत्व विज्ञान यह उनको यह पता लगाना है कि अनुभव जगत का अंतिम आधार क्या है, यानी अल्टीमेट बेस क्या है और उसका स्वरूप क्या है। तो यही काम क्या है हमारे Metaphysics को हमने दे दिया, यानी हमने नहीं, यानी दार्शनिकों ने दे दिया। इसीलिए मूल तत्व को चरम सत्ता या पारमार्थिक सत्ता यानी रियलिटी भी इसे क्या करते हैं, कहते हैं। इसीलिए पारमार्थिक सत्ता यह यह पदार्थ है जो वह पदार्थ है जो विश्व का वास्तविक और अंतिम आधार है। क्या है पारमार्थिक सत्ता कैसी है, वो क्या है, वास्तविक भी है और क्या है, अंतिम भी है। आधार पर यह बेस है जिससे जिसके परे कुछ भी नहीं है। और ये ये उनका काम क्या है, वास्तविक भी है और अंतिम भी है और इससे परे कुछ भी नहीं होना चाहिए। जो स्वयं अपना आधार होगा और विश्व के सभी पदार्थों का ये क्या होगा, पर्याप्त कारण होगा। यही काम किसका है, तत्व विज्ञान का है, उनका ये स्वरूप है। इसलिए एक एक महत्वपूर्ण उदाहरण ये देते हैं, एग्जाम्पल देते हैं कि जो छोटे बच्चे रहते हैं ना, उनका ये एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। जब नन्हा सा शिशु पिताजी के अपने गोद में गोदी में बैठता है और अपने पिताजी को क्वेश्चन पूछता है। छोटे बच्चे तो जिज्ञासु वृत्ति होंगे ना, और हमारे दर्शन दर्शन दार्शनिकों का काम क्या है, ये दर्शन कैसे निर्माण हुआ, जिज्ञासु वृत्ति के कारण ही तो ये क्या है वो क्या है, ऐसे क्वेश्चन हम क्या करते हैं फिलोसॉफी में पूछते रहते हैं, दर्शन शास्त्र में पूछते रहते हैं। ऐसे उसी तरह हमारा छोटा सा बच्चा वो क्या है, फिलोसोफर बन गया है और वो अपने पिताजी से क्वेश्चन पूछता है कि पिताजी इसका, इस दुनिया का आधार क्या है। तो उनके पिताजी कहते हैं कि बेटा शेषनाग है। क्या है, शेषनाग है। तो ये शेषनाग का आंसर दे, देने के बाद भी उस उस छोटे बच्चे का कि क्या होती है, संतुष्टि नहीं होती, वो असंतुष्टि रहता है। तो फिर वो क्वेश्चन पूछता है पिताजी तो शेषनाग का आधार क्या है।
अगर ठीक है ये दुनिया का आधार अगर शेषनाग है तो फिर ये शेषनाग का आधार भी तो होगा, तो ये शेषनाग का आधार क्या है? ऐसे क्वेश्चन वो छोटा सा बच्चा अपने पिताजी को पूछता है। तो शिशु ऐसी चरम सत्ता का ज्ञान चाहता था जो विश्व का क्या हो, अंतिम आधार हो। क्या हो? अंतिम आधार हो, अंतिम आधार हो, और वो स्वयं का भी क्या हो, सत्ता पर वो क्या हो, आधारित ना हो, वो किसी भी सत्ता पर क्या हो, आधारित ना हो। वो उनका काम क्या है, विश्व का अंतिम आधार हो और वो किसी सत्ता पे आधारित ना हो। ये दो काम क्या है हमारे उस सत्ता के ज्ञान के है। तो फिर जिसके, जिससे विश्व विषय में जो प्रश्न कोई भी उठा नहीं सके, म्हणजे ऐसे विषय होने चाहिए जिस पे क्या हो, कोई भी प्रश्न चिन्ह उपस्थित ना कर सके, यह किसी पर क्या हो, आधारित ना हो। ये काम हमारे Metaphysics का है। तो फिर किंतु ना तो वह अपने प्रश्नों को ठीक से वो समझ पाता है और न उसे व्यक्त करने की योग्यता ही रखता है। फिर इसके लिए, इसीलिए वह स्वरूप जो है रूप से अपना आशय नहीं प्रकट कर पाता यहाँ पे। लेकिन हमारे दार्शनिक आए, लेकिन दार्शनिकों को क्या है, उक्त प्रश्न को समझना है और उसका उचित आंसर हम, हमको क्या है, देना है। तो इसीलिए ये काम किसको दे दिया, दार्शनिकों को दे दिया। तो फिर उनका काम क्या है, न्यूनाधिक सफलता के, के साथ उसका क्या करना चाहिए, उस क्वेश्चन को प्रस्तुत और समाधान करना चाहिए। ये काम किसको दिया हमने, दार्शनिकों को दे दिया, यानी फिलोसोफर को दे दिया। फिर तत्वज्ञान का स्वरूप, स्वरूपतः यही मुख्य प्रश्न है कि ये इनकी गाड़ी यहीं पे उठ-, अटक जाती है Metaphysics वालों की, कि विश्व का मूल तत्व का अंतिम आधार क्या है। क्या कहा, विश्व का मूल तत्व का अंतिम आधार क्या है, इनका बेस क्या है, इनकी रियलिटी क्या है। तो फिर इसी प्रश्न का समुचित समाधान उनका क्या है, अभिष्ठित रहता है। तो जो, क्योंकि तत्व विज्ञान यानी Metaphysics मूल तत्व यानी जो संपूर्ण विश्व का आधार होता है की खोज करता है, तो उसके सिद्धांत सिद्धांत कैसे होने चाहिए, सार्वभौम होने चाहिए, यूनिवर्सल ट्रूथ होना चाहिए। ठीक है, तो ये काम किसका है, Metaphysics का है कि जो संपूर्ण विश्व का क्या है, आधार है, तो वो क्या होना चाहिए, वो सिद्धांत सार्वभौम होना चाहिए, सबको मालूम होना चाहिए। फिर इसीलिए सभी पदार्थ के विषय में ये क्या होने चाहिए, लागू होने चाहिए, उनकी व्यापकता सार्वजनिक होनी चाहिए। इसलिए तत्व विज्ञान को उच्चतम व्यापकता का विज्ञान यानी science of the highest generality कहा जाता है। इसीलिए मूल तत्व के अनुसंधान के, के सिलसिले में प्रश्न उठाया जाता है कि विश्व का प्रतीयमान स्वरूप कैसे है, वास्तविक स्वरूप कैसा है इसका, वास्तविक स्वरूप अगर या वास्तविक स्वरूप कुछ और यह कुछ प्रश्न उठाए जाते हैं। इसीलिए अनुभव प्रायतः सत्ता यानी रियलिटी और प्रतीति का वैमनस्य घोषित करती है। और हम देखते हैं कि सूर्य, यहाँ पे और एक उदाहरण महत्वपूर्ण है कि दिखाई देता है कि सूर्य घूमता रहता है, यानी सूर्य क्या करता है, घूमता रहता है, किसके सामने, पृथ्वी, और पृथ्वी क्या रहती है, स्थिर रहती है, यानी पृथ्वी स्थिर रहती है और सूर्य क्या उनके घूमता रहता है। लेकिन ये वास्तविक है क्या? नहीं। तो ये क्या रियलिटी नहीं है। अगर अच्छे से रियलिटी अगर समझे तो हमारी क्या करती है, पृथ्वी घूमती रहती है और सूर्य क्या रहता है, स्थिर रहता है। ये क्या है, हमारी रियलिटी है। लेकिन एक उदाहरण और एक महत्वपूर्ण है कि दस रुपये का नोट हमने देखा है, सबके पास रहता है, तो दस रुपये का नोट ये क्या करता है, कागज़ की तरह हमको प्रतीत होता है, लेकिन वास्तविक वैसा है क्या? नहीं। ये कागज़ का टुकड़ा तो है, लेकिन अगर कागज़ का टुकड़ा और दस रुपए के नोट में कुछ ना कुछ तो फ़र्क है कि नहीं। कागज़ का टुकड़ा अगर दुकानदार को दे दिया तो वो हमको क्या समझेगा, पागल समझेगा। लेकिन वही दस रुपये का नोट लेकर गए तो हम क्या करेंगे, कुछ वस्तु की क्या करेंगे, खरीदी करेंगे, लेकिन वो तब हमें पागल नहीं समझेगा। ये क्या है, दस रुपये के नोट और कागज़ में ये क्या है, डिफरेंस से बताया गया है। तो इसी उदाहरण के जरिए अनुभव, अनुभव क्या है, बतलाता है कि जो प्रतीत होता है, जो दिखता है, वह जरूरी नहीं है कि वही क्या हो, सदा वास्तविक हो। क्या होना चाहिए, सदा वास्तविक हो, इसीलिए वह सत या सत्य होता है। इसीलिए वास्तविक और प्रतीति के इस विषमता को देखकर दार्शनिक सोचने लगते हैं कि जगत का प्रतीति मात्र है या वास्तविक मात्र है। जो ये जगत है उन पे और ये उनकी गाड़ी वहाँ पे लटक गई है कि जगत वास्तविक मात्र है, प्रतीति मात्र है या क्या है, वास्तविक मात्र है, या सत्ता और प्रतीति में क्या संबंध है। यही काम ढूंढने का काम हमने किसको दे दिया, Metaphysics को दे दिया, तत्व विज्ञान को दे दिया। यही Metaphysics का ये क्या है, पूरा स्वरूप है। तो thank you, thank you for watching my video friends. और हमारे वीडियो चैनल को Pimpalkar Academy को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट्स करो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और बाकी की जो शाखाएँ विज्ञान फिलोसॉफी की, Branches of philosophy, और हम वो लेके आने वाले हैं। तो thank you, thank you for watching my video friend.